अश्टोत्री दिशाग जो आपने गडित किया है उसी को संग्रह करके एक श्लोग में बता रहे हैं शडाजित्येच वरशाणी चंद्रेपंच दसईवच मंगलेचाष्ट वरशाणी बुदेशब्त दसईवच सनौच दसवरशाणी गुरावे कोन विंशदिही राहोर्द्वाजश वरशाणी शुक्रस्याप्यक विंशदिही सूरी के 6 साल होता है अश्टत्री में सूरी का 6 साल चंद्रा का 15 साल मंगल के 8 साल बुद का 17 शनी का 10 गुरू का 19 राहु का 12 और शुक्र का 21 कुल मिला करके वह 120 साल है यह भी फरकों से कुछ नहीं पड़ता है लेकिन के तुको छोड़के इन्होंने अब सभी ग्रहों का अलग अलग वर्ष बांटा हुआ है निर्बरोदरे जन्म कब हुआ है माल शुक्र तुषा का अंति में जन्म हो गया उन्नी साल चला गया बीस साल के शुक्र तुषा है अंति में एक साल है उस समें माल दो-चार महने पहले पैदा ही हुआ जो तो उन्नी साल तो वएसे च्ला गया इस टूर उन्न दीसार इक्किस है न विन्शोट्रिमन साल है मन उन्स तूट अपने आप जो एजो आ सब्लक शुक्र का साढब उनिस तो निकल ही गया मन dites 10 उन्ना-भीस में शुक्र उनीस निकाल दो एक सुए खोATHER की ने हो गया एक से एक साल तो जी रहे हैं लोग कई लोग तो सब ग्राव गया उनके लिए शुक्र से शुरू हुआ उन्नी साल की ए अंतिम दिनों में उसने पड़ा हुआ है मालो शेश बचाए के और दो-चार महने बचाए उसकी उन्नी साल निकल गई न इतर से सो साल तक जीने वालों क पर ग्रावघ तुनको नहीं आएmar है अस्ट्तिर दिस्टाव में धिशा की आटकि दिसा होती है राहों में श्क्रम केतुगस्तान होता है दिशाओं का ना क्रम निम्लिकित प्रक्षिप्त श्लोगों से भी ज्यात होता है ये दिशाओं का क्रम यही रहेगा क्रम बदलता नहीं है इसी पर भी हो सूर्य चंद्रह खुजासौम यहाँ चनिर जीवस्तमो भ्रिगुहु काते हैं सूर्य चंद्रह मंगड बुध शनी भ्रस्पति राहु और शुक्र ये अश्टुत्रिशा के दिशाओं का क्रम रहेगा केत्यु को छोड़ कर नौग्रों की स्प्रकार से गरण करना है अब अश्टुत्रिशा का अंदर दिशा करना कैसे करोगे ये जापनी देखाता है विंश्टुत्रिशा अंतर दिशा फीर प्रत्यंतर और फल दुषा चार कुट्टी देखेते हैं यहां भी तर से करना है भी अश्टुत्रिशा तो कैसे होता है वो बताने जा रहे हैं अंतर द्रशा साधनम द्रशा द्रशा हता कारिया नवभेर भाग माहरेत यल लब्यंसो भवेन मासस त्रिंशन निगनादिनम भवेत अश्टुत्री महादशा में जिसकी सिवी ग्रह के अंतरशा आप जानना चारे हो उसके लिए उन दोनों ग्रहों के महादशा में अभिष् ग्रह के देखना चाहरे है तो लो करम रखो फिर जिस ग्रह का आप अंतरशा ग्रहन करना चाहरे हो वो ग्रह के जो संक्या रखो दोनों को गुणा कर दो पिर क्या करना गुणा करने के बाद नवबीर भाग माहरेत नो संक्या से भाग दो उसमें जो लब्दी होगा और मास होगा जो शेश बचा है लबदी के बाद शेश बच गया उसको क्या करना है तीस से गुणा कर दो तीस से गुणा करके फिर नौ से भाग कर दो जो लबदी आएगा वो हो जाएगा दिन और उसमें जो शेश मचा माल लो तो उसे फिर साट से गुणा कर दो और फिर नो से भाग करो जो लब दियोगा वो घटी होगी फिर यह जी शेश रहा गया उसको फिर साट से गुणा कीजिए नो से भाग कीजिएगा आजाएगा पल उसने में शेश रह गया तो उसको भी 60 से गुणा करो 9 से भाग कर तो आजाएगा आपको विपल इसे मास दिन घटी पल विपल तक आप जा सकते हैं निर्वर होता है शेश बचना है इनना बचे तो भी रूख जाओ अधे बास में पड़ता है कि वर दिन में रूखना पड़ता है आगे शेश बचाई नहीं तो गुणा क्या करेंगे जिस रिष्टा लेर सूरी की माधिसा में सूरी का अतवा चंदर का अंतर जानने की प्रियास करना है तो सूरी दिशा वर्ष होता है 6 चंदिशा की वर्ष होता है 15 छे से 6 को गुणा करो जिसकी माधिसा देख रहे हैं उसकी अंक पहला रखा जागा स्थाई रूपे नब देखिए महादशा हम ले रहे हैं सूरी का इसरे चे रहेगा चे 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 लिखेंगे सब जगह ना यहाद हो ही रहेगा यहाँ हम निकालना चाले अंतर दशा सूरी में सूरी का निकालना तो चे लिखा जाएगा ठीक है और भुणा करना है और चंद्र का निकालना है तो अश्टत्र में क्या है चंद्र का पंदर साल होता है फिर चंद्र के बाद मंगल का निकालना अंतर दशा यह होता है आठ आठ है मंगल का फिर मंगल के बाद आता ह बुद्ध बुद्ध का है शत्रा फिर शेद आता है शनी यह होता है दस फिर आता है गुरू उचोड़ो अभी तरह पहले कर लो इसे समझेर बाकियों को लेंगे ऐसे चेंटुचे कितरा हो गया चप्टीस अंद्रेंट चेंट वाट अड़तालिस चेंट ब्यारिस दो चेंट आता है शन्माद से भाग रिये सबकों क्या है वाटकुट्चे चतिस है ना चार में जाएगा चार मां हो गया बचा कुछ निशे शुन्य है नौचकष लिए इस पूरे चला गया इसे कमदाने दिनेख लिखा जेए दिन लिखा जेए चार मां शुन्य धिन अंद्रशा उन किस गार सुरी के इंतरषा किसमें सुरी माहदशाह में और चंडरे के नब्बह कर नो से भाग जा तो दसमा यहारीget दिन आया इस सुरी माहदशा में चंडर का अंतरषा दसमा रहता है 5 मेन, और 7 सोभता आताइसा अनो से करूंगा तो नोच्य bear when पक्ताइयस पांच महना, और 10 सना हो गोगोati यह जायेगा 5 महा 3 दग 54 को ताहिल टीन वाग गोग गो 90 को 9 सना भाग गया तो 10 पांच महा 10 इन ओ गया फांच महा 10 दिन grantsर और 302 है यार 9, 10, 90, 9, 11, 99, 11 मा हो गया 99 हो गया बचा 3, 3 को 30 कुना करो 90, 90 से 9 गया तो 10, 11 मा दस दिन हो गया साथ है, 9 चक्का, 12, 6 बचके यहां पर भी, 6 को आप 30 कुना करेंगे 180, 9 से भाग करो 20 दिन, 9, 6 मा, 20 दिन, ऐसे निकलेगा आपने जो गनित किया है, अब यह चित्रा के दे रहे हैं, वहां चाय देख भी लिजिएगा अगले प्रिष्ठ में, गले प्रिष्ठ में, 400 प्रिष्ठ में देखिए, सुरी, 6 वर्षा आरधिरा, पुषी, पुनर्वस android, पुषी और आशरिषा नक्षत में जो जन्में उएं उनके लिए सुरी मा स्यरू होता है सुर में सुरिये चार मेन, जो सही आया आपका गनित, सुर में चंद्र दस मेन, सुर में मंगल पांच मां दस दिन हो गया, मंगल का, पांच मां दस दिन, और बुद का ग्यारा मां दस दिन, वो सही आया, और शनी का छे मां बीस दिन, ये भी सही गनित आया, एक में थोड़ा गल्थ हो गया है Canadra इसे रहागे में भी गुरु राउ शुक्री इसी प्रकार से आपको करना है और ये से आपने सूरिका किया रचंद्र करना है तो जाओनां आप पंड़र लिखेंगे इसे प्रक्रिया सभी ग्रोंग के लिए अपने करना है जो इन्हें करके दिया हुआ है चक्र बना दिये हैं चित्र में लिखा हुआ है सभी के रहों का बना के दे दिये हैं यहां आठीक रहोते हैं रहों के तुई किया है इसलिए आठ है देखो यहां सुर्य के अंदर चार नक्षत्र चंद्र में भी जो है तीन नक्षत्र मंगल में चार बुद में तीन शनी में एक दो तीन चार पांच अभी जीत भी आगे ना इसकोड़े करके पांच फिर गुरु का चार नक्षत्र राहु का चार नक्षत्र एक दो तीन चार और शुक्र का तीन नक्षत्र है उनक्षात्रों पेदा होगो अश्टत्री बादस्वामें उस महादशा से शुरू होगा उनकी जनम से उसे कितना भुकत है कितना शेश है वो गणित अलग है यहां तो पुरे गणित दिया जा रहे हैं पुरे पुरे समय का प्रत्य के अंतर दिशां करना कर दिया अब अंतर दिशा के गणित करने आरंब कर रहे हैं अंतर दिशा अहर गण येव गुण्या समूलवर्शेर वसुखई का भक्त हो पुना पुना शष्टि गुणावशे से दिना देश्चो पद्यशा क्रमोयम पूर्वत्ति लेना है व अंतर दिशा अहर गण येव गुण्या ग्राओं के अंतर दिशा को पहले आप क्या करना अहर गणा तो बनाओ और दिना तो बनाओ ग्राओं के जो अंतर दिशा भी आप रहे गड़ित किया था ना चार मेना बोला सूरी में सूरी हो चार मेने को आप दिना तो बनाईए उ एक मेने में तीस दिन है ना, एक सो भी संग्या हो जाएगा, उस तर से दिनात्यों बना करके, फिर क्या करना, प्रत्यक रहा के, महादेशा जो भी आया है, जिसके अंतर से आपने उपतिसा निकालना चाहते हैं, उस महादेशा का मान से पृतक पृतक गुणा करके, गुणन से बचा, उसको फिर गुणा किजे साथ से, भाग किजे दो एक सवाट से, लब्दी होगा और पल होगा, इस प्रकार से समझना है, जैसे वजान ले रहे हैं, सूरी महादेशा के चंद्र अंतर में भौम की उपतेशा अपिश्ठ है, सूरी महादेशा के चंद्र अंतर, चं बनाओ, कितना हो जाएगा, तीन सो, हैंगी नहीं, और तीन सो को फिर हमें उसमें किसकी अंतरशा देखना चाहरा हूं, उपतेशा मंगल का, मंगल की उपतेशा, मंगल माशे कितने होते हैं, आठ साल होता है, और एक सो वाट से भाग कर दीजिए, नहीं, 2400, 2400 हुआ, उसक शेश बचाए, 2400, 2400 को साथ से गुणा किया, फिर एक सो वाट से भाग किये, तो बैठेगा, तेरा, वो भी नीचे जाकर, चतिस बच गया, शेश, लबदी है तेरा, तेरा में तेरा घड़ी, और शेश बचे चतिस, उसको साथ से गुणा किया, एक साथ हुआ, उसको जाकर में 20 दिन तेरा घड़ी, बीस पल बाइस दिन, तेरा घड़ी, बीश पल, सुरि में चंद्र, चंद्र में मंगल प्रत्यंतरद रजा, ये उप्ड़ेश एशा कह जागा, शोरी छे साल का था, उसके अंधर चंद्र हो गया, दस महलें का, तास महने के अंतरदी हो गया अब बाइस दिन और केवल सोला गड़ी है कितना तेरा गड़ी और बीस पल उसके भोग रेगा मंगल ग्रह का उपदेशा इस प्रत्य ग्रह के उपदेशां का गाणा कर लेनी चाहिए उपदेशां के इनने चक्रों चित्र नहीं दिया गया मैं आगे दिया है उपदेशां का भी दिया है देखिए यह मंगल में देख लीजिए में उपदेशा सुर्यांतर में उपदेशा चंद्रांतर में उपदेशा आप देखें दूसरे में चंद्र में मंगल देखो जो महादेशा में चंदरांतर चंदरांतर में मंगल को उपदेशाती है और क्या है नीचे वसका नीचे 22 तेरा बीस मनें 22 दिन तेरा गड़ी 20 पल आपके गणित बिल्गों सही हो गया कि इस प्रकार प्रत्यक रहागा उपदेशा वाननंकर दिया गया है अंतर चाहर उपदेशा विश्क्र उनने पूरा का पूरा दिये हुए है अब फल्दशा का साथ हों कैसे किया जाए जब फल्दशा कर रहे देखिए उपदेशा दिवसाह खारसाहता निजगटी सहिता हाँ स्वद्दशाहता हाँ वसुखा चंद्रहता घटिका दयह फल्दशा क्रम एवपुनापुनाहा अक्षार इसके आश्ट्रा है वो नहीं है नुश्ट्रुप नहीं है एक दो तीन चार पांचे साथार नौ देस ग्यारा बार तेरा अक्षार है अर बारह है विशम चंद है उपदेशा दिवसाह खारसाहता निजगटी सहिताह स्वदशाहता वसुखा चंद्रहता घटिका दयह फल्दशा क्रम एवपुनापुनाहा उपदेशा में जो दिन आया है जैसे आप देख रहे उपदेशा मंगल का उसमें क्या था 22 दिन था ना 22 दिन आया था उस 22 को कहरे क्या करना खरसाहता मने 60 से गुणा कर दो है ना 6 से गुणा करके 22 को साड़ से गुणा करो उसे तेरो जोड़ दो 22 को साड़ से ुणा करेंगे तो तेरो बीस उसे तेरो जोड़ दिया तो तेरो तैंतिस हुआ फिर क्या करना वसुखा चंद्रहता श्राहत घंषा यह उसमने आठuellement 10 चंद्रोंडेंए गा आठ से उसको भाग कर दो है कि आपने स्वा देशा आता अपनी देशा किया है उसकी मंगल की आठ है आठ से उसके गुणा कर गे फिर भाग कर दीजेगा एक सुवाट से मैंने तेरह तैंटीस तेरह तैंटीस घडी और वीश पल इसको आठ से गुणा केजिए और एक सो वाग कर दीजेगा तो कितना मचा पर दस चैसो च्यसाठ चालीस हो गया उसकी एक सो आठ से भाग कर दो वीश गुणा आठ कर दो एक सो साथ और वह जागा दो घडी चालीस पल एक गड़ी कितो होता है साट पल 20 गुणा 8 160 उसमें 120 निकाला 40 बच गया उनने लिग दे 40 पल और जो दो घड़ी उसमें जोड़ देंगे यह गुणा कि आपने 1333 को 8 से गुणा कर दो उसमें 2 जोड़ दो बन जाता है 10666 गड़ी और 40 पल इसको 108 से भाग कर दिया तो लब्दी होता है घट्या दी अंठानवे 45 पच पन अंठानवे 45 पच पन उसमें 98 से 60 निकाल दो एक अलग कर दो मानने एक दिन 38 गड़ी 45 पल क्योंग एक दिन में 60 गड़ी होता है 98 से 60 निकला 98 से 60 निकाल दिया तो एक दिन इदर ले लिया 60 के बराबर और 38 बचा एक दिन 38 गड़ी 45 पल और 55 पल यह निकलता है इस गड़ी से हैं इस तर फलते शागा साधन कर दिया के अगले प्रिशे पहले остоhtri सूर्श दिशा के अंतरकत unshah प्रतिक अंदरचय का उपदुषा के चित्र बना दिया रही है नि यह बनाने के बाद सभी गयों किस प्रकारे से बना दी जो कुई शुकरत गया उसके बाद फल दशा का चक्र ने नहीं बनाया फल दशा का चक्र अपने आप आप आशकत अनुसार जिस गरह का है जो जरुत उसकी गरह की बना लेंगे अब दशा काल का निर्णई दे रहे देखिए पहले जैसे आप रिवीशो दिर्शा में काता ना शुकल पक्ष में होतो किस्पक्ष में होतो वही बात या श्टोतरी में भी लागो करके बता रहे हैं दशा क्रिष्ट dai अशुक्ल्ये क्रिष्ट न विंशौतरी मता गननिया अशुझ जीश얼 तदमेश्वरसं मतं सब्साげ्चिन काते हैं शुक्ल्य पक्ष प्रमे क्षम होता है उसके 7ений सेाव छिछ बंचन करना करना होता है उसका चुछ बंचल्य इंशौतरी rail इम करदेना कर इस प्रकार से कर लेना चाहिए यह बात मेरा मत नहीं है बोल रहे है मां सागरेगा ऐसा ये दो उमेश्वरव संवत हम हमा महेश्वर का संवत मत है ऐसा कह दिए उमा महेश्वर का मत है कैसे पृत्त चला इनको श्रद्या का विशय इन चीजों में तर्क नहीं चलता है, उनका मद था ये, अब विंशुत्री की अनुसार, जैसे आप नक्षत्राय को गरणा करें थे, अब अश्ट्रुत्री अनुसार नक्षत्राय को गरणा करने की परक्रिया बता रहे हैं, नक्षत्राय साधनम, मासा स्चुत्र्द्शत्था, जिनानित्वाद शैवही, एवंकरदे अब्धमानम, यत्त्त्याज्यं परमाय शहौं, परमायू, 120 साल में से घटा देना, क्या होता है, विंशुत्री दिशाक्रम से साधित, नक्षत्रायू से, 14 मास, 12 दिन, घटा देने से, 68 मत्की से, आयू प्रमान हो जाता है, 14 मास, और 12 दिन, दिनानि द्वाद शैवह, 12 दिन, मासा, 14 दिन, जो भी वापर आपने आयू गणना की है, विंशुत्री दिशाक्रम के अनुसार, जो नक्षत्रायू आपने निकालते हो, वहिगर्म से निकाल करके, उसमें से, 14 मा बारा दिन घटाए जीएगा। तो भी वह, जाता है, 88 मत्की अनुसार, नक्षत्रायू बन जाता है, तो रहिए सबोलते हो, दिन 1934 मत्की से बें, नक्षत्र भोग नाडी भिर युता त्रिंशत्ध धतार सई ही बान भक्तेने चापदा नाम अश्टोत्र रियाधि सूरी भी ही जब नक्षत्र भोग घटी में तीस जोड़ो नक्षत्र भोग नाडी भी ही कितना जोड़ना त्रिंशत्य उता तीस को जोड़ियेगा फिर हतार सई ही रस्वरे छे छे से गुणा कर दीजिए गुणा करने के बाद बान भगतेन बान मने पाँच पांच संग्यास उसको भाग दे थो जो लब्दी होगा नक्षत्र भूपदी में पर 2034 नक्षत्र ही बनाया है उसमें से आप क्या कर दो जब्दैब दू जो भी उस नक्षत्र का भोग गटी है भोग गटी में तीस जोड़िएगा जोड़ने के बाद उसको च्छे से गुणा करके पांच से भाग दे दो जो लब्दी होगा वस्टुंत्री मत के नुसार उस नक्षत्रायू माना जाएगा जैसे उसी दृष्टान से गटा के देखे दुज्याद सुविधार है वो जो दृष्टान आपने नक्षत्रायू का पड़े थे चोटीस आयता ना गनित्वा उसका क्या लिया था घटी पच्चीस तीस लिया था भयात मुर्गशीर्श जन्म नक्षत्र का भयात पच्चीस तीस वह था वह जिस क्रम से किये थे यह दूसरे क्रम कह रहे है यह पच्चीस तीस को क्या करने बोला इनोंने 25 तीस को इनने कहा था उसे तीस जोड जो भो घटी में तीस जोड जो पच्चीस तीस तीस में तीस जोड़कित कितना हो जाता है पच पन तीस 25 तीस है वहाँ उसे 30 घड़ जोड़ा आप गो गया पच पन तीस इसको करना है आपने 6 से गुणा 6 तीस 180 हो जाता है 6 पन जाते शुन्य 3, 3 और 3 33 इसको साथ से भाग कर दो बनेगा 3 उतिये वहाँ जोड दो 333 हो गया 333 हो गया इसको उरने का 5 से भाग कर दो 5 से भाग कर दो यह तो कहा है न वर्तमान में 30 जोड़कर 6 से गुणा करें 5 से भाग देने पर लबधी 80 त्रमत से नक्षत्राई होती है 333 है अब 5 से भाग करें तो 5 चक्का 30 पर तेन तीस आया पर पान चक्का 30 तीन शेश भाग करें दो 66 हो गया उपर वाले प्रक्रिया में क्या काता हो उन्होंने 86 जो आया था उसमें 14,20 14,20 14,20 14,20 14,20 15,20 अ क्पत्ता उगला था तो बारा किया हो गा низ 20,20 18,20 18 हो गया यहाँ पर 55 टारतर एक और नाहाट में गया तो कत्तर साल 48 गड़ी और यहान के अनुसार 36 गणित के अनुसार मोटा मोटी गणित से हो रहा है कि गत्तव साल 48 गड़ी और इनके गणितिया भी जो अन्या दूसरी तरी के बताया उसके अनुसार आ रहा है चीह सट साल कि जो भयात है भयात ने बोला तीस घड़ी जोड़िएगा तीस जोड़ने के पास को छे से गुणा करिए और पांच से भाग कर दीजेगा बनता है तब शिया साट है कि अवाया उन्होंने का तो जो आपने महां गणित की विश्वत्रा के उसमें 14 साल और 12 घड़ी घटाने बोला 14 साल 12 घड़ी गटाता हों बनते 71 साल 48 घड़ी दोने में फरक है मुटा मुटे गणित में ज्यादा आयों आरा है और सुख्ष गन के नहीं ने बताया श्ट्वत्र के सार गणित गरने की परक्रिया बताई इस गण सार कम आ रहा है यह फरक द्यान में रखना है एक सो बीस में अपने चौटिस घटाया था तो वहां च्छासी आया था च्छासी में से चौटा बार घटाएंगे एकत्तर अड़तालिस हो जाता है इनकी इनकी गणित जो यहाद दिया इसमें नक्षत्र के भोग घटी में तीस जोड दीजेगा चे से गुणा कर दो इनने का फिर पांस भाग कर दो तो लब्धी अश्ट्रत दिशा के उनसार नक्षत्रा युर्का चियसर्ट हो जाता है अब जिसे पहले भी आपने धुर्वांग निकालेते दिशाओं का धुर्वांग निकालेते फिर गुणा कर प्रतेकर निकाला वसे यहाँ भी धुर्वांग निकालने के प्रक्रिया बता रहे दिशा का धुर्वांग साधन नवभीर वर्षे इर मासः शेशं अर्क गुणं कुरू मासान चिप्वा ततस्त्रिंशद गुणं तत्र दिनंचिपेत अश्टोत्रशते नाप्तं दिनंत ध्र्वका बुदाह तच्च शष्टि गुणं कृत्वा तन्मध्ये घटिकाक्षिपेत अश्टोत्रशते इर्भागं लब्दांगे घटिकावदेत शेशं शष्टि गुणं कृत्वा स्वहरे इर्भागमाहरेत लब्दांगे चपलंजेयं शेशं शष्टि गुणं कुरू अश्टोत्रशते इर्भागं लब्दं तद्विपलंवदेत कहते देखो जिस महादेशा के आपने धुर्वांग निकालना चाह रहे हो उस महादेशा को जो भी वर्ष संक्या है जिस सुरी का एच्छे चंदर का एपंद्रा इत्यादी उसको क्या करना नौ से भाग दो बोल दिया नव भीर वर्षई ही जो लबदी है वो जाता है mesela जो अर शेशमचा है उसको क्या करेंगे आप अर्क गुणं कुरू शेशम और कमने कटने ह लोता है बारा सभी हो अरक है तात्वारे संक्या illnessale बारा से उसको गुणा कर दीजिए बारेक से गुणा करने के बाद क्या करना मासान छिप्तवा तस त्रिंशद गुणा कर अंतरजिशा के जो मास आये थे उस मास को उसके सद जोड़ दो जोडने के बाद तीसे गुणा कर देना त्रिंशद गुणम तत्र दिनम छिपेत और उसमें दिन जो संख्याती अंतरजि जोड़ दीजिए तरन तरन्त में अश्टोत्र शते नाप्तम एक सुवाट से भाग देने पर लब्धी हो जाएगा दिन मास लब्धी फिर दिन लब्धी हुई फिर जो शेश वचा उसमें भी उसे क्या करना शष्टी गुणं कृत्वा साथ से गुणा कर दो फिर भाग कर दो एक सुवाट से अश्टो शते भागम लब्धांग के घटिका भवेत जो लब्धांग हो जाएगी और जो वहां भी शेश मचिया तो फिर उसमें साथ से गुणा कर दीजिएगा स्वहरे भाग माहरेत जो उसके पल थे उसमें भाग को जोड़ दो फिर लब् उसकी जो एक सुवाट से पुना भाग दे दो जो लब्धांग होगा ओजाएगा पल फिर साथ से गुणा करके जो भी पल रहे उसको जोड़ कर एक सुवाट से भाग दीजिएगा जो लब्धी होगा वी पल हो जाएगा इस प्रकार से यहां पर भी मास दिन घटी पल भी मास के लिए सीधा था जो बी वर्ष संक्या है उसको आपने सीधे नो से भाग कर देना जो बी वर्ष संक्या है महादेशा की उसको नो से भाग कर dwa लो अगले प्रिश्ट भी दिखायें दे के जैसे सूर्य महादेशा इनकी ह। अश्टत्तरी के हिसाब से सूरी माश गया है छे साल का है छे को नो से भाग करना है आपने छे को नो से भाग कर दो जाएगा नहीं जाएगा अथे क्या होगा शूनि मास हो जाएगा शूनि मास हई दो से भाग करने ते को यह रच अपन में बना तो जाएगा नहीं जाएगा लुट तो जाएगा नहीं जाए ह।त्वानि में शूनि में जाएगा था जाएगा बारे Зव क्याएग É जाएगा हो बहागता और उसको फिर तीसे गुड़ा करो कहा था किसे गुड़ा गया तो कि किसो साथ आया कि कि किसो साथ उसको एक सो आट से भाग कर दीजिए गा इस आट से भाग करेंगे वो जाता है बीस बार ने कि इस वाट के दोगन दो सोला है दो में जाएगा दो सोला शुने शुने जा बीस इस आगा कुछ चलेगा नि हाथ यह शुने पीस यह होगा क्याश का अपना दृवांक बन गया सूरी का दृवांक है शुन्य बीस इसमें प्रत्यक ग्रहूं के महादसा मान से गुणा करने पर सुर देशा में सभी ग्रहूं का अंतर देशा आजाएगा कि शोन्य भीश में प्रते ग्रह का मासे कर संक्यशें से गुणा कर दिजेगा गुणा करने से अंतर आजाएगा कि है जैसिंट्जाने करके दिखाया शुन्य भीश को 6 समय कर दो sit JB is 6ी सूरी में सूरी seller ने कालना है शोन्य बीस इंटो चे इतरा हो जाएगा शोन्य चे दोण एक सो बीस हो जाएगा एगी नहीं और एक महने में तीस दिन होता है इसको तीस से भाग रूंगा तो बचेगा चार महना चार शोन्य हो जाएगा आवादे की पहल आंतरशा चित्र में चार मेने आयए थाना सुरी ना ना न अथा अब आपने चित्र देखियो पूर में चक्रोग कैता उसमें सूरी में सूरी अ अंतरशा शोन्य जीखाएगा उपरयां शोनी चार शोन्य काहां देख रहें अब 402 पे क्यों देख रहे है देखना चे 400 में अंतरतिशा यहा है न उपदुशा चार्ट में उपर लिखा हुआ है 04 शुन नी दिया अब चंद्र का करना है अपने तो क्या करना है चंद्र है 15 सार पंद्र सब बुना करो जाए चंद्र इंटो पंद्र करूंगा कितना हो जाएगा 300 हो जाएगा उसको पे तीस सभाव कर दीजिए हो जाएगा 10 शुन दस महिना वांतर शादिके 10 आ गया इसी परकार शुन नी बीश को मंगल से करनी है स्वरिचंद्र के बाद मंगल आता है मंगल आठ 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 साल है ना तो हो जाएगा 107 इसको भाग कर दो 30 से पांच पार में जाएगा देड़ सो बचेगा 10 देखो पांच दस लिगा है पांच दस पांच महाँ दस दिन इस प्रकार सभी का गनित कर सकते आप द्रवांक मिल गया अवसे आगे सब अंतरशा चल जाएगा इवंचे शुरी का अपने द्रवांक निकाला वैसे चंद्र के कर द्रवांक निकालिए चंद्र कर द्रवांक क्या आएगा कि चंद्र है महाँसा पंद्रह उसको नौ से भाग कर दो नौ से बाग कर दो एक आएगा जाएगा अ पंद्र नो गया तो च्छे को कर तो बारा सब्सक्राइब हो जाएगा बहत्तर हो जाएगा बहत्तर उसको 30 सब्सक्राइब दीजिए हो एक बीष एक महानिक नहीं 1 बीष यह गया चंद्र का ध्रुवांक हो एक विए चंद्र जो गया चंद्र गार्ण है है अग्ले ज Permें 10 और अंतर सब्सक्राइब हमालो चंद्रमें 2 अंतरिशा निकाला है तो दृणक में यह जो church अधरन के उसको क्या करनें का पंदल से कुणा नर्पिर, जोजाएगा, तीनसो, पंदल इंट है, पंदल 20, थीनसो, थीनसो तीनसो के तीस से कुना भागर दो, फिटना पचाएगा, दस दस आएगा, नहीं, दस, वो धस्यूना जोड़ दिजुए, जोजाएगा, पच्चिस, पच्चिस का मतलब कितरा पच्चिस महना पच्चिस महने का मतलब दो साल एक महना शुनित अब जेखलो वहाँ पर क्या लिखा है दो एक शुनित लिखा है ना असी होता है इसे द्रुवांग से अमने आगे गणित कर सकते हो, हर ग्रह के द्रुवांग निकाल लो और इसके इस तरह से आगे सारी चिस गणिते का अंतरशन गणत हो जाएगा